ये चमकीली दुनिया अनोखा जहां, तेरी नगरी में आकर भगवन हो रहा सुखद एहसास। बस तू है मेरे पास यहाँ और मैं हूँ तेरे पास। तेरी नगरी में आकर भगवन हो रहा सुखद एहसास। तेरी नगरी में आकर भगवन हो रहा सुखद एहसास। तेरा मेरा साथ यहाँ सच में कितना सुहाना है। जी भर मिलन मना।
ओम शांति। आज 01-Feb 2024 हम सुन रहे हैं साकार hindi murli आज के महावाक्य। इस महावाक्य में बाबा बोले, मीठे बच्चे, अब तक जो कुछ पड़ा है वो सब भूल जाओ, एकदम बचपन में चले जाओ, तब इस रूहानी पढ़ाई में पास हो सकेंगे। प्रश्न, जिन बच्चों को दिव्य बुद्धि मिली है उनकी निशानी क्या होगी? उत्तर, वे बच्चे इस पुरानी दुनिया को इन आंखों से देखते हुए भी नहीं देखेंगे। उनकी बुद्धि में सदा रहता है कि यह पुरानी दुनिया खत्म हुई की हुई, यह शरीर भी पुराना तमप्रधान है तो आत्मा भी तमप्रधान है, तो इनसे क्या प्रीत करे। ऐसे दिव्य बुद्धि वाले बच्चे से ही बाप की भी दिल लगती है। ऐसे बच्चे ही बाप की याद में निरंतर रह सकते हैं, सेवा में भी आगे जा सकते हैं। ओम शांति। मीठे मीठे रूहानी बच्चों को रूहानी बाप समझाते हैं। जैसे हद के सन्यासी हैं, वो घर बार छोड़ देते हैं क्योंकि वो समझते हैं हम ब्रह्म में लीन हो जाएंगे, इसलिए दुनिया से आसक्ति छोड़नी चाहिए।
अभ्यास भी ऐसे करते होंगे, एक जाकर एकांत में रहते हैं। वो है हर योगी तत्वज्ञानी, समझते हैं ब्रह्म में लीन हो जाएंगे। इसीलिए ममत्व मिटाने के लिए घर भर को छोड़ देते हैं, जंगल में जाकर के बैठ जाते हैं, वैराग्य आ जाता है। परंतु फट से ममत्व नहीं मिटता, स्त्री बच्चे आदि सब याद आते रहते हैं। यहाँ तो तुमको ज्ञान की बुद्धि से सब कुछ भूलना होता है, कोई भी चीज जल्दी नहीं भूलती। अभी तुम यो बेहद का संन्यास करते हो। परमपिता परमात्मा तुम्हें ये स्पिरिचुअल पार्ट पर आते हैं, या तो सब सन्यासियों को भी रहती है, परंतु बुद्धि से समझते हैं हमको ब्रह्म में लीन होना है, इसीलिए हमको देहभान नहीं रखना है। वो है हठयोग मार्ग। समझते हैं हम यो शरीर छोड़ ब्रह्म में लीन हो जाएंगे। उनको यह पता ही नहीं कि हम शांति धाम में कैसे जा सकेंगे, कैसे जा सकते हैं। तुम अब जानते हो हमको अपने घर जाना है। जैसे विलायत से आते हो ना, तो समझते हैं हमको बॉम्बे में जाना है तो वाया फलाना स्थान। अभी तुम बच्चों को भी पक्का निश्चय है। बहुत कहते हैं इनकी पवित्रता अच्छी है, ज्ञान अच्छा है, संस्था अच्छी है, माताएं मेहनत अच्छी करती हैं क्योंकि अथक हो समझाती है, अपना तन मन धन लगाती है, इसीलिए अच्छी लगती है। परंतु हम भी ऐसे अभ्यास करें, यो ख्याल भी नहीं आएगा। कोई बिरला निकालते हैं, वो तो बाप भी कहते हैं कोर्टों में कोई, अर्थात जो तुम्हारे पास आते हैं तो उनमें से कोई निकालता है। बाकी ये दुनिया, पुरानी दुनिया खत्म होने वाली है, तुम जानते हो। अब बाप आया हुआ है, साक्षात्कार हो ना सक, साक्षात्कार बाप को हो ना हो, विवेक कहता है बेहद का बाप आए हैं, ब्रह्मा का तन में आकर के हमें पाठ पर आते हैं, जो हमें स्वर्ग दुनिया का मालिक बनाने के लिए। तो ये भी तुम जानते हो बाप एक है, वही पारलौकिक बाप ज्ञान का सागर है। लौकिक को कभी ज्ञान का सागर नहीं कहेंगे। तो ये भी बाप ही आकर तुम बच्चों को अपना परिचय देते हैं। उनका नाम ही है स्वयंभू, खुद आकर परिचय देते हैं। तुम जानते हो अब पुरानी दुनिया खत्म होने वाली है। हमने चौरासी जन्मों का चक्र पूरा किया है। अभी हम पुरुषार्थ करते हैं वापिस सुखधाम जाने को।
बाया शांतिधाम। शांतिधाम तो जरूर जाना है, वहां से फिर यहाँ वापिस आना है, सतयुग में आना है। मनुष्य तो इन बातों में मुझे हुई है। कोई मरता है तो समझते हैं वैकुंठ गया, परंतु वैकुंठ है कहाँ? यो वैकुंठ का नाम तो भारतवासी ही जानते हैं और धर्म वाले जानते ही नहीं। सिर्फ नाम सुना है, चित्र देखे हैं, देवताओं के मंदिर आदि बहुत देखे हैं। जैसे यह दिलवारा मंदिर है, लाखों करोड़ रुपया खर्चा करके बनाया है, बनाते ही रहते हैं, अभी भी बन रहा है। देवी देवताओं को वैष्णव कहेंगे, वे विष्णु की वंशावली है ना, तो वो तो है ही पवित्र। सतयुग को कहा जाता है पावन दुनिया, तो यह है पतित दुनिया। सतयुग की वैभव आदि यहाँ होते नहीं। यहाँ तो देखो अनाज आदि सब तम प्रधान बन गई है, स्वाद भी तम प्रधान। बच्चियां ध्यान में जाती है, कहती है हम खोबी रस पीकर आई, बहुत स्वाद है, बहुत स्वाद था। तो यहाँ भी तुम्हारे हाथ का खाते हैं तो कहते हैं बहुत स्वाद है, क्योंकि तुम अच्छी रीति बनाते हो, सब दिल भर कर खाते हैं। तो ऐसे नहीं तुम योग में रहो करके बनाते हो तब स्वादिष्ट होता है, नहीं। तो यो भी प्रैक्टिस होती है। कोई बहुत अच्छा भोजन बनाते हैं, वहाँ तो हर चीज़ सतप्रधान होती है, इसीलिए बहुत ताकत रहती है। तम प्रधान होने से ताकत कम हो जाती है, फिर उनसे बीमारियां, दुख आदि भी होता रहता है। नाम ही है दुखधाम। सुखधाम में दुख की कोई बात नहीं। हम इतने सुख में जाते हैं जिसको स्वर्गों का सुख कहा जाता। सिर्फ तुमको पवित्र बनना है, सो भी इस जन्मों के लिए। पीछे का सवाल मत करो, अभी तो तुम पवित्र बनो, पहले तो विचार करो। कहते कौन है? परमपिता परमात्मा परमधाम से आकर ब्रह्मा तन में प्रवेश करके हमें कितना सुंदर ज्ञान सुनाते हैं। बेहद का बाप का परिचय देना पड़े सबको। सब अभी अनाथ हो गए ना। बेहद के बाप से सुख का वर्षा मिलता है। लौकिक बाप भी पारलौकिक बाप को याद करती है, बुद्धि ऊपर चली जाती है। तुम बच्चे जो निश्चय बुद्धि पक्के हो, उन्हों के अंदर रहेगा ना कि इस दुनिया में हम बाकी थोड़े दिन है। ये तो अभी जर्जरीभूत अवस्था है, ये तो कोरी मिसल शरीर है, आत्मा भी करी मिसल बन पड़ी है, इसको वैराग्य कहा जाता। अभी तुम बच्चे ड्रामा को जान चुके हो, भक्ति मार्ग का पार्ट चलना ही है। सब भक्ति में है, नफरत की कोई दरकार नहीं। सन्यासी खुद नफरत दिलाते हैं, घर में सब दुखी हो जाते हैं, वो खुद अपने को जाकर थोड़ा सुखी करते हैं।
वापिस मुक्ति में कोई जा नहीं सकते। जो भी कोई आए हैं वापिस कोई भी गया नहीं है, सब यहाँ ही है। एक ही निर्वाण धाम व ब्रह्म में नहीं गया है। तो वो समझते हैं फलाना ब्रह्म में लीन हो गया। यह सब भक्ति मार्ग के शास्त्रों में है। बाप कहते हैं इन शास्त्रों आदि में जो कुछ है सब भक्ति मार्ग है। तुम बच्चों को अभी ज्ञान मिल रहा है, इसीलिए तुम्हें कुछ भी पढ़ने की दरकार नहीं है। परंतु कोई कोई ऐसे है जिनमें फिर नॉवेल्स आदि पढ़ने की आदत है, ज्ञान तो पूरा है नहीं, तो उन्हें कहा जाता है कुखर गानी। रात को नॉवेल पढ़कर नींद करते हैं तो उनकी गति क्या होगी? यह तो बाप कहते हैं जो कुछ पढ़ रहे हो सब कुछ भूल जाओ, इस रूहानी पढ़ाई में लग जाओ। इस समय तुम्हारी ये बीस नाखूनों का जोर लगा करके ये पुरुषार्थ में करना चाहिए। ये तो भगवान पर आते हैं जिससे तुम देवता बन जाएंगे एक और जन्म के लिए। कम बात है क्या? बाकी जो कुछ परे हो वो सब कुछ भूलना पड़े, एकदम बचपन में चले जाओ, अपने को आत्मा समझो। भल इन आंखों से देखते हो परंतु देखते भी नहीं देखो। तुम्हें दिव्य दृष्टि दिव्य बुद्धि मिली है ना, तो समझते हो ये सारी पुरानी दुनिया है, ये खत्म हो जानी है, ये सब कब्रिस्तान है, उनसे क्या दिल लगाएंगे। अभी परिस्थानी बनना है। तुम अब कब्रिस्तान और परिस्थान के बीच में बैठे हो ना। परिस्थान अभी बन रहा है, अभी बैठे हैं पुरानी दुनिया में कब्रिस्तान में, परंतु बीच में बुद्धि का योग वहां चला गया है जहां तुम्हें जाना है, परम धाम में जाना है, नया दुनिया में आना है। तुम पुरुषार्थ ही नई दुनिया के लिए कर रहे हो, है ना। अभी बीच में बैठे हो पुरुषोत्तम बनने के लिए, इतना त्याग तपस्या कर रहे हो। इस पुरुषोत्तम संगम युग का भी दुनिया में किसको पता नहीं है। पुरुषोत्तम महीना, पुरुषोत्तम वर्ष भी कहते हैं, और तो नहीं समझते। पुरुषोत्तम संगम युग को टाइम बहुत थोड़ा मिला हुआ है। देरी से यूनिवर्सिटी में आएंगे तो बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, याद बहुत मुश्किल ठहरती है, माया विघ्न डालती रहती है। तो बाप समझाते हैं तो ये दुनिया पुरानी दुनिया खत्म होने वाली है। बाप भल यहाँ बैठे हैं, देखते हैं, परंतु बुद्धि में है ये सब खत्म होने वाला है, कुछ भी रहेगा नहीं। ये तो पुरानी दुनिया है।
इनसे वैराग्य हो जाता है। शरीरधारी भी सब पुराने हैं। शरीर पुराना तम प्रधान है तो आत्मा भी तम प्रधान है। ऐसे चीज को हम देख करके क्या करें? ये तो कुछ भी रहना नहीं है, उनसे प्रीत नहीं है। बच्चों में भी बाप की दिल उनसे लगती है जो बाप को अच्छी रीति याद करते हैं और सर्विस करते हैं। बाकी बच्चे तो सब है, कितने ढेर बच्चे हैं, सब तो कभी नहीं देखेंगे, देखेंगे भी नहीं। प्रजापिता ब्रह्मा को भी जानते नहीं। प्रजापिता ब्रह्मा का नाम तो सुना है, परंतु उनसे क्या मिलता यो कुछ भी पता नहीं। ब्रह्मा का मंदिर है, दाढ़ी वाला दिखाया है, परंतु उनको कोई याद नहीं करता है क्योंकि उनसे वर्षा मिलता नहीं। सच्ची बात है, आत्माओं को वर्षा मिलता है एक लौकिक बाप से, दूसरा पारलौकिक बाप से। बीच का जो है प्रजापिता ब्रह्मा, ब्रह्मा को तो कोई जानते ही नहीं। तो यह है वंडरफुल बात। बाप होकर वर्षा ना दे तो अलौकिक ठहरा ना। वर्षा होता ही है हद का और बेहद का, बीच में वर्षा होता ही नहीं। भल प्रजापिता कहते हैं, परंतु वर्षा कुछ भी नहीं। इस अलौकिक बाप को भी वर्षा पारलौकिक बाप से मिलता है, तो यो फिर देंगे कैसे? खुद ही लेते हैं परमपिता से, तो तुम भी लो परमपिता परमात्मा से, वो भी दिखा देते हैं। पारलौकिक बाप इनके थ्रू देता है। यह है उनका रथ, भागीरथ, भाग्यशाली रथ। इनको क्या याद करना है? इनकी खुद भी उस बाप को याद करना पड़ता है अपने विकर्मों को विनाश करने के लिए। त्याग तपस्या करते हैं। वो लोग समझते हैं यो ब्रह्मा को ही परमात्मा समझते हैं, परंतु हमको वर्षा इनसे नहीं, इनसे नहीं, उनसे मिलता है। वर्षा तो शिव बाबा से मिलता है। ये तो बीच में दलाल रूप में है। ये भी हमारे जैसा स्टूडेंट है, पढ़ रहा है, नंबर वन में जाएंगे, डरने की कोई बात नहीं। बाबा कहते हैं बच्चे, इस समय सारी दुनिया तम प्रधान है, तुमको योग बल से सत प्रधान बनना है। लौकिक बाप से हाथ का वर्षा मिलता है, तुमको अब बुद्धि लगानी है बेहद में। बाप कहते हैं सिवाय बाप से और किसको भी, किससे भी कुछ नहीं मिलता, नहीं मिलता, मिलना नहीं है। फिर फल देवताई क्यों ना बने?
इस समय इस समय तो सब तमो प्रधान है, लौकिक बाप से वर्षा तो मिलता ही है, बाकी इन लक्ष्मी नारायण से तुम्हें क्या चाहते हो? वो लोग तो समझते हैं वो अमर है, कोई मरते नहीं, तमो प्रधान बनते ही नहीं। लेकिन तुम जानते हो जो सतोप्रधान थे, स्वर्ग दुनिया का मालिक थे, वही तमो प्रधान में आते हैं। अभी प्रजापिता ब्रह्मा बन गए हैं। श्री कृष्ण को लक्ष्मी नारायण से भी ऊंच समझते हैं, क्योंकि तो वे फिर भी शादी किए हुए हैं। श्री कृष्ण तो जन्म से ही पवित्र है, इसीलिए श्री कृष्ण की बहुत महिमा है। झूला भी झूला भी श्री कृष्ण को झुलाते हैं, जयंती भी श्री कृष्ण को मनाते हैं, लक्ष्मी नारायण की क्यों नहीं मनाते? ज्ञान ना होने के कारण कृष्ण को द्वापर में ले गया। कहते हैं गीता ज्ञान द्वापर युग में दिया है। कितना कठिन है किसको समझाना। कह देते हैं ज्ञान तो परंपरा से चला आ रहा है, परंतु परंपरा भी कब से यो कोई नहीं जानते। पूजा कब से शुरू हुई तो ये भी नहीं जानते हैं। इसलिए कह देते हैं कि सृष्टि के आदि मध्य अंतों को नहीं जानते। कल्पों की आयु लाखों वर्षों कहने से परंपरा कह देते हैं, तिथि तारीख कुछ भी नहीं जानते। लक्ष्मी नारायण का भी जन्मदिन नहीं है, नहीं मनाते। इसको कहा जाता है अज्ञान अंधियारा, क्योंकि एक ही तो आत्मा है ना। बचपन में श्री कृष्ण है तो बड़ा होने से नारायण बन जाता है। तुम्हारी में भी कोई यथार्थ रीति इन बातों को जानते नहीं, तब तो कहा जाता महारथी घोड़े सवार और प्यादे। गौज को देखो ग्राहों ने खाया, ग्राहों बड़े होते हैं एकदम होप कर लेते हैं, जैसे सर्प मेंढक को होप करते हैं। भगवान को भगवान माली खेवाया क्यों कहते हैं, ये भी तुम अभी समझते हो। बाप आकर विश्व सागर से पार ले जाते हैं, तब तो कहते हैं नैया मेरी पार लगा दो। तुमको भी अभी पता पड़ा है कि हम कैसे पार जा रहे हैं। बाबा हमको क्षीर सागर में ले जाते हैं, वहाँ दुख दर्द की कोई बात नहीं। तुम सुनकर औरों को भी कहते हो ना कि नैया को पार करने वाला खिबाया कहते हैं, हे बच्चे तुम सब अपने को आत्मा समझो, आत्मा समझकर मोज परमपिता परमात्मा को याद करो। तुम पहले क्षीर सागर में थे, अब विषय सागर में आ पहुंचे हो। इस समय तुम्हारा दुख ही दुख है। पहले तुम देवता थे, स्वर्ग में, स्वर्ग है वंडर ऑफ द वर्ल्ड, सारी दुनिया में रूहानी वंडर है स्वर्ग। नाम सुनकर ही खुशी हो जाती है।
हेवन में तुम रहते हो। यहाँ सात वंडर दिखाते हैं, ताजमहल को भी वंडर कहते हैं, परंतु उसमें रहने का थोड़ी ही है। तुम तो वंडर ऑफ वर्ल्ड का मालिक बनते हो। तुम्हारे रहने के लिए बाबा ने कितने वंडरफुल वैकुंठ बनाया है। इक्कीस जन्मों के लिए पद्मा पदम पति बनते हो, तो तुम बच्चों को कितने खुशी होनी चाहिए। हम उस पार जा रहे हैं। अनेक बार तुम बच्चे स्वर्ग में गए होंगे ना, तो यह चक्र तुम लगाते ही रहते हो। पुरुषार्थ ऐसा करना चाहिए जो नई दुनिया में हम पहले पहले आए, वन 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 में आए। पुराने मकान में जाने की दिल थोड़ी ही होती है। बाबा जोर देते हैं पुरुषार्थ कर नई दुनिया में जाओ। बाबा कहते हैं मेरे सभी बच्चा राजा बच्चा बने। बाबा हमें वंडर ऑफ वर्ल्ड का मालिक बनाते हैं, तो ऐसे बाप को हम क्यों नहीं याद करें, क्यों नहीं हम पवित्र रहें। बहुत मेहनत करनी है ना, इसको देखते भी नहीं देखो। बाबा कहते हैं भल मैं देखता हूँ, परंतु मेरे में ज्ञान है, मैं थोड़े रोज का मुसाफिर हूँ। वैसे तुम भी यहाँ पार्ट बजाने आए हो ना, इसीलिए इससे ममत्व निकाल दो। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर वन, रूहानी पढ़ाई में सदा बिजी रहना है। कभी भी नॉवेल्स आदि पढ़ने की गंदी आदत नहीं डालनी है। अब तक जो कुछ पढ़ा है उसे भूल बाप को याद करना है। नंबर दो, इस पुरानी दुनिया में स्वयं को मेहमान समझकर रहना है, इससे प्रीत नहीं रखनी है, देखते भी नहीं देखना है। आज का वरदान, हिम्मत और उमंग उत्साह के पंखों से उड़ती कला में उड़ने वाले तीव्र पुरुषार्थी भव। अर्थ है उड़ती कला के दो पंख हैं, हिम्मत और उमंग उत्साह। किसी भी कार्यों में सफलता प्राप्त करने के लिए हिम्मत और उमंग उत्साह बहुत जरूरी है। जहाँ उमंग उत्साह नहीं होता वहाँ थकावट होती ही होती है और थका हुआ कभी सफल नहीं होता। वर्तमान समय के अनुसार उड़ती कला के सिवाय मंजिल पर पहुंच नहीं सकते, क्योंकि पुरुषार्थ एक जन्म का और प्राप्ति एक जन्म के लिए ही नहीं, सारे कल्प का है।
तो जब समय की पहचान स्मृति में रहती है तो पुरुषार्थ स्वतः ही तीव्र गति का हो जाता है। स्लोगन, सर्वों की मनोकामनाएं पूर्ण करने वाली ही कामधेनु है। अच्छा, ओम शांति।